हेलो बच्चों, इस विडियो में हम गुणन खंड, फैक्टर्स क्या हैं? इसके बारे में जानेंगे. अप्पु ने आज सभी गाउं वालों को मुफ्त में बारा बारा लड्डू बाटने का फैसला किया है. अप्पु ने सभी गाउं वालों को अपने लड्डू ले जाने के लिए डिब्बे लाने को कहा है. अगले दिन अप्पू की दुकान के सामने लंबी लाइन लग गई सबसे पहले बबन ने अप्पू को अपना डिबा दिया बबन के डिब्बे में एक रेखा में बारह खाने हैं अप्पू सोच रहा है बब्बन के डिब्बे में एक रेखा है और इस रेखा में बारा खाने है क्या मैं इन बारा खानों में बराबर बराबर लड्डू बाट पाऊंगा मैं बबन के डिब्बे के हर खाने में एक एक लड़ू रखकर बारा लड़ू को इन बारा खानों में बराबर बराबर बाढ़ सकता हूँ अप्पु ने बबन के डिब्बे में लड्डू भर दिये अब शेर खान ने अपना डिब्बा अप्पु को दिया शेर खान के डिब्बे में एक रेखा में छे खाने हैं सोचो बच्चों, क्या शेर खान के डिब्बे में अप्पू 12 लड्डू बराबर बराबर रख पाएगा? जी हाँ, अप्पू शेर खान के 6 खानों में, हर खाने में 2-2 लड्डू रखकर 12 लड्डू को बराबर बराबर बांट सकता है बच्चों, अगर हम गौर से देखें, तो पाएंगे कि बब्बन के डिब्बे में 1-12 लड्डू है और शेर खान के डिब्बे में 2-6, 12 लड्डू ही है दूसरे शब्दों में, हम 12 को 1-12 या 2-6 इन में से किसी भी तरह से लिख सकते हैं एक, बारा, दू और छे ये संख्याएं बारा के गुड़न खंड फैक्टर्ज हैं आए देखें कि लाइन में अगला नमबर किसका है लाइन में अगला नमबर चंदा का है चंदा के डिब्बे में 1 रेखा है और इस रेखा में 3 खाने हैं क्या हम चंदा के डिब्बे में भी 12 लड़ू बराबर बराबर बांट सकते हैं तीन गुणा चार है बारा इसलिए चंदा के डिब्बे में भी हम तीन खानों में 4 चार लड़ू रखकर 12 लड़ू को बराबर बराबर बांट सकते हैं या हम ये भी कह सकते हैं कि तीन और चार ये संख्याएं 12 के गुणन खंड हैं अप्पू ने चंदा के डिब्बे में 12 लड़ू भर दिये बच्चों क्या 12 के और कोई गुणन खंड हो सकते हैं क्या हम 12 को और कोई संख्याओं के गुणन के रूप में लिख सकते हैं आप चाहें तो विडियो को रोख कर इसका उत्तर सोच सकते हैं जी नहीं 12 के और कोई भी गुणन खंड फैक्टर्ज नहीं हैं एक, दो, तीन, चार, छे और बारह, ये संख्याएं बारह के गुड़नखंड, फैक्टर्ज हैं अपुने सभी गाउवालों को दिन भर मुफ्त में लड़ू बाटे और गाउवाले बहुत खुश हो गए बच्चों, इस वीडियो में हमने गुड़नखंड, फैक्टर्ज क्या हैं, इसके बारे में जाना अगली वीडियो में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरणों द्वारा इसके बारे में और जानेंगे